इस वीडियो में हम देखेंगे कि MSME Certificate के लिए हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। माइक्रो स्मॉल मीडियम कैटेगरी के अंदर ही इंडिया के अंदर जितने भी बिजनेसेस रन होते हैं वो मोस्टली इन्हीं कैटेगरीज के अंदर आते हैं, जो कि लोग चाहें तो अपना जो सर्टिफिकेट है MSME का बना सकते हैं, जिसके जरिए कई सारी जगहों पर जो गवर्नमेंट की तरफ से MSMEs को बेनिफिट दिए जाते हैं वो आप बेनिफिट ले सकते हो। लोन अगर आपको लेना है तो वो भी काफ़ी आसान हो जाता है और आपको इस MSME Certificate के जरिए कई सारी जगहों पर आपको छूट भी मिल जाती है। तो इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कैसे MSME Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है। सबसे पहले तो आप सभी को इसका जो नया पोर्टल आया है Udyam registration dot G O V dot in, इस वेबसाइट का जो लिंक है हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने सेम इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर अभी तक हमने इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, तो पहला जो ऑप्शन यहाँ पर मिलता है new entrepreneurs who are not registered, हमें इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप सभी से सबसे पहले तो आधार नंबर को फिल करने के लिए बोला जाएगा। इसी के साथ में जो एंटरप्रेन्योर्स है उसका खुद का नाम कैसा है, जैसे कि आधार पे मौजूद है उसी तरीके से यहाँ पर इंटर करना है। टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे आपको क्लिक कर देना है और वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी टैब पे हमें क्लिक करना है। तो जैसे इतना हमने किया है तो आप देखोगे कि यहाँ पर हमारा जो आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उसके कुछ अंक यहाँ पर दिखाए गए हैं, जिस पर बताया गया कि एक ओटीपी को सेंड किया गया है। वो ओटीपी यहाँ पर हमें फिल कर लेना है और वैलिडेट की टैब पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि फॉर्म के हम नेक्स्ट पेज पर आ चुके हैं, जहां पर सबसे पहले तो आप सभी का जो बिजनेस है वो किस कैटेगरी के अंदर आता है यहाँ पर चूज करने के लिए बोला जाता है। तो टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की टैब पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपका जो बिजनेस है वो प्रोप्राइटरशिप का है या फिर आपका जो बिजनेस है किसी कंपनी के एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है या फिर कोई सेल्फ हेल्प ग्रुप है। कई सारी कैटेगरीज यहाँ पर दिखाई गई हैं। तो जिस भी कैटेगरी के अंदर आपका बिजनेस आता है चूज करना है। और इसके बाद में अपना जो पैन नंबर है यहाँ पर हमें कैपिटल लेटर्स में फिल करना है। पैन कार्ड को यूज करने के लिए परमिशन को अलाउ करना है और पैन वैलिडेट की टैब पे हमें क्लिक कर देना है और यहाँ पर कंटिन्यू की टैब पे हमें क्लिक कर देना है। तो अब आप देखोगे कि पैन वेरिफिकेशन होते ही नीचे की तरफ कुछ ऑप्शन आते हैं जिसमें कि आपको टिक करने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर जो फाइनेंशियल ईयर दिखाया गया इसमें अगर आपने अपना इनकम टैक्स रिटर्न नहीं फाइल किया तो आपको यहाँ पर नो के ऑप्शन पे ही क्लिक रहने देना है। इसी के साथ में आप सभी से पूछा जाता है कि क्या आपके पास में जीएसटी नंबर मौजूद है, तो जीएसटी नंबर हमारे पास में नहीं है तो नो के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अगर आपके बिजनेस में जीएसटी नंबर की जरूरत नहीं होती है तो यहाँ पर एग्जेम्प्टेड का ऑप्शन दिया गया है, अगर है तो यस करना है। उसके बाद में आपको जीएसटी नंबर को फिल करने का जो ऑप्शन है वो मिल जाएगा। आप पेज में नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आप देखोगे तो आप सभी से आपका जो मोबाइल नंबर है वो फिल करने के लिए बोला जाता है। तो जो भी मोबाइल नंबर आप कम्युनिकेशन के लिए देना चाहते हो फिर इंटर कर देना है। अपनी जो ईमेल आईडी है उसको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर कैटेगरीज वाइज ऑनरशिप दिखाई गई है। जो MSMEs के अंदर जो कंपनी रजिस्टर्ड होती है वो उनके जो सी स्टेक है कितने परसेंट मिनिमम होना चाहिए यहाँ पर आपको दिखाया गया है। तो आप सभी को पेज में नीचे की तरफ आ जाना है। आपका जो बिजनेस है वो प्रोप्राइटरशिप का है तो यहाँ पर आपको सोशल कैटेगरी की जो टैब मिलती है इसके अंदर आप सभी को अपनी जो कैटेगरी है, जिस भी कास्ट से आते हो, general, S C, S T, O B C, आपको चूज कर लेना है। मेल फीमेल जो भी जेंडर है सेलेक्ट करोगे। इसके बाद में अगर कोई भी दिव्यांग है यानी कि विकलांग व्यक्ति है उसको यहाँ पर यस करना है, अदरवाइज सारे लोगों को नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इसके बाद में अगला ऑप्शन मिलता है नेम ऑफ enterprise का, जिसके सेक्शन में आप सभी को अपने बिजनेस का जो नेम है वो एंटर करना है। अब यहाँ पर ऐसा भी जरूरी नहीं है कि आपके पास में इसका कोई पुख्ता डॉक्यूमेंट होना चाहिए। इसके बाद में प्लांट एंड यूनिट नेम के सेक्शन में आना है, जिसमें कि पहचान के लिए अगर दो तीन जगहों पर आपके बिजनेस की एक्टिविटी हो रही है तो आप उनकी लोकेशन के हिसाब से यहाँ पर अपनी जो यूनिट है वो क्रिएट कर सकते हो। ऐड यूनिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अगला जो सेक्शन मिलता है जहां पर आप सभी को अपने यूनिट नेम को चूज करने का जो ऑप्शन है मिल जाएगा। जैसे कि आप देखोगे कि हमने अपना नेम ही ऊपर फिल किया था तो यहाँ पर नेम आ रहा है, तो इस बिजनेस को हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में आप सभी को उस बिजनेस की जो लोकेशन है यहाँ पर आपको प्रॉपर एड्रेस को फिल करने का जो ऑप्शन है वो दिया गया है, जिसमें कि सबसे पहले हाउस नंबर, बिल्डिंग नेम यहाँ पर एंटर करना है। इसी के साथ में ग्राम शहर का जो नेम है, ब्लॉक का नेम यहाँ पर एंटर करोगे, सिटी का जो नेम है एंटर करने के बाद में आपको अपना जो पिन कोड है यहाँ पर एंटर करना है। अपनी जो स्टेट है सेलेक्ट करने के बाद में डिस्ट्रिक्ट सिलेक्शन करना है और ऐड प्लान का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारी एक जो यूनिट है यहाँ पर ऐड हो चुकी है। तो इस तरीके से आप सभी को बिजनेस का जो यूनिट है ऐड करने के बाद में आगे बढ़ोगे तो अगला सेक्शन मिलता है ऑफिस एंटरप्राइज का एड्रेस फिल करने का, जिसमें कि यहाँ पर हमें अपने कार्यालय का जो पता है वो एंटर करना है। ऊपर जो एड्रेस हमने एंटर किया वो हमारा जो एड्रेस है वो हमारे यूनिट का एड्रेस है जहां पर मैन्युफैक्चरिंग होती है या फिर बिजनेस की जो एक्टिविटी है उस लोकेशन में होती है। तो यहाँ पर अगर आपका जो बिजनेस का ऑफिस है कोई दूसरी लोकेशन में है तो यहाँ पर आप जो अपना डिफरेंट कार्यालय का पता है वो आप इंटर कर सकते हो। बाकी दोनों ही एड्रेस अगर आपके केस में सेम है तो यहाँ पर दोबारा से आपको इसमें जो एड्रेस है फिल कर देना है। और इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर गेट लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप सभी को लोकेशन को कुछ इस तरीके से फाइंड करने का जो मैप है वो मिल जाएगा। यहाँ पर इस मैप में आप सभी का जो बिजनेस है जहां पर भी लोकेटेड है ओके करना है। इसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अपने आप फिल होकर के आ चुका है। अब यहाँ पर आप सभी को ये बताना है कि आपने इससे पहले क्या उद्यम आधार के अंदर अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कराया था। अगर ऐसा आपने कराया है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है, आपको सिलेक्शन करना है। नहीं कराया तो इनको आपको ऐसे ही छोड़ देना है। यहाँ पर अब आपको बताना है कि आपका जो बिजनेस है वो कब से इनकॉर्पोरेशन हुआ है, रजिस्ट्रेशन कब हुआ है और इसी के साथ में आपका बिजनेस कब से स्टार्ट हुआ है, प्रोडक्शन आपने कब से स्टार्ट किया है, यहाँ पर कमिटमेंट के सेक्शन में आपको एंटर करना है। देन आप सभी को बैंक डिटेल्स को फिल करने का जो पेज है आपको मिल जाता है, जहां पर सबसे पहले तो अपने बैंक का जो नेम है वो आपको एंटर करना है, आईएफएससी कोड को यहाँ पर इंटर करना है। इसके बाद में अपने बैंक का जो अकाउंट नंबर है वो आपको फिल कर लेना है। अब इतना करने के बाद में आप सभी को अगला ऑप्शन मिलता है मेजर एक्टिविटीज ऑफ यूनिट का, जहां पर आपको ये बताना है कि आप अपने बिजनेस के अंदर क्या काम करते हो, मैन्युफैक्चरिंग करते हो या फिर कोई सर्विस प्रोवाइड करते हो। तो जैसे कि आप देखोगे कि हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग की टैब पे जैसे हमने क्लिक किया है तो यहाँ पर एनआईसी कोड के सेक्शन में आप आओगे तो बिजनेस के अंदर आप जितनी भी मेजर एक्टिविटीज करते हो वो यहाँ पर आपको वन बाय वन सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर चूज करना है कि आप अपने बिजनेस के अंदर मैन्युफैक्चरिंग करते हो या फिर सर्विस प्रोवाइड करते हो या फिर आप ट्रेडिंग करते हो, केवल माल लेते हो और बेचते हो। तो इस तरीके के जितने भी बिजनेसेस हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद में आप सभी लोग देखोगे यहाँ पर एनआईसी 2 डिजिट का कोड का जो पहला ऑप्शन दिया गया है, जिसके सेक्शन में आप सभी को कई सारी मेजर बिजनेस की जो एक्टिविटीज हैं उससे रेलिवेंट आपको देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर बहुत ही लंबी लिस्ट दी गई है, आपको अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में एनआईसी 4 डिजिट कोड के सेक्शन में आओगे तो यहाँ पर 2 डिजिट कोड के सेक्शन में आपने जो भी प्राइमरी बिजनेस सेलेक्ट किया होगा उससे रिलेवेंट कई सारी चीजें फिल्टर करने के लिए आ जाती हैं। तो यहाँ पर फिर अगेन आपका जो बिजनेस है जिस कैटेगरी में आता है यहाँ पर चूज करना है। देन आप सभी को एनआईसी 5 डिजिट कोड के सेक्शन में अब यहाँ पर 5 डिजिट का जो कोड है वो चूज करना है। आपको अपनी जो सर्विसेज हैं जिस तरीके की प्रोवाइड करते हो या फिर आपके बिजनेस की जो कम्युनिटी है यहाँ पर चूज करना है। और इसके बाद में ऐड एक्टिविटी का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर इस तरीके से एक बिजनेस की जो एक्टिविटी है वो ऐड हुई है। इसके अलावा आपके बिजनेस में कई सारी मल्टीपल एक्टिविटीज अगर होती हैं यहाँ पर आप कुछ दोबारा से इस तरीके से सिलेक्शन करने के बाद में आप ऐड कर सकते हो। और ऐड करने के बाद में आप सभी को पेज में नीचे की तरफ आना है, आपको बताना है कि आपके बिजनेस में कितने टोटल अभी एम्प्लॉइज हैं, जिसमें कि पुरुष कितने हैं, महिलाएं कितने हैं, यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में पेज में नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर कुछ और भी इंफॉर्मेशन फिल करने के लिए बोली जाती है, जो कि आप सभी से पूछा जाता है कि आपने इससे पहले जो अपना आईटीआर फाइल किया है, आईटीआर 3 या फिर आईटीआर 4, इनमें आपने जो डिटेल्स अपनी दी हुई हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो देना है। अब यहाँ पर आपको ये भी बताया गया है कि अगर आपने आईटीआर नहीं फिल किया है और आपने जीएसटी के अंदर भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो आप सभी को यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन का जो ऑप्शन है वो दिया गया है, जिसमें कि आप सेल्फ यहाँ पर डिक्लेयर कर सकते हो कि कितना आपके बिजनेस की जो वैल्यू है वो है। जिसमें कि सबसे पहले तो आप सभी को राइट एंड डाउन वैल्यू के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अगर आपके पास में कोई पेपर है उसके अकॉर्डिंग आपको एंटर करना नहीं है तो आप अपना सेल्फ डिक्लेरेशन के हिसाब से यहाँ पर एंटर कर सकते हो। इसके बाद में अगला ऑप्शन आप सभी को मिलता है जिसमें कि पॉल्यूशन कंट्रोल या फिर रिसर्च से रिलेटेड या फिर कोई भी डेवलपमेंट से रिलेटेड आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, कुछ ऐसी एक्टिविटीज आपने की हुई हैं तो आप उसका जो अमाउंट है यहाँ पर एंटर कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पर इंटर करोगे तो ये भी जो भी आपका काउंट होगा, टोटल आपके बिजनेस की जो नेटवर्थ होगी, नेट इन्वेस्टमेंट आपके बिजनेस में हुआ होगा वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपके बिजनेस के अंदर टोटल टर्नओवर क्या हुआ है यहाँ पर जो फाइनेंशियल ईयर दिखाया गया है इसके सेक्शन में आपको इंटर करना है। अगर ये सारी चीजें आपके पास नहीं है, आपका नया बिजनेस है तो यहाँ पर आप जीरो भी कर सकते हो। इसके बाद में नीचे की तरफ आना है तो यहाँ पर गवर्नमेंट के कई सारे अन्य पोर्टल आपको दिखाए गए हैं, जिसमें कि यहाँ पर जेम पोर्टल हो गया, जहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट अगर आप बनाते हो तो बेच सकते हो। इसी के साथ में टी आर ई डी एस जो पोर्टल होता है जिसके जरिए भी आप प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हो।
नेशनल करियर सर्विसेज जहाँ से आप मैन पावर हायर कर सकते हो। ये सारे जो पोर्टल हैं यहाँ पर आप चाहो तो रजिस्ट्रेशन इसी के ज़रिए कर सकते हो। बाकी अगर आप नहीं करना चाहते तो नो का ऑप्शन दिया गया है, नो कर दोगे तो यहाँ पर आपका जो जिला उद्योग कार्यालय है देखने को मिल जाता है। टर्म एंड कंडीशंस को यहाँ पर एक्सेप्ट करना है और सबमिट गेट फाइनल ओटीपी की टैब पे हमें क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि यहाँ पर हमारे मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है जिसको हमें यहाँ पर फिल करना है। नीचे की तरफ एक कैप्चा कोड भी आता है, जैसा है कैपिटल स्मॉल सेम उसी तरीके से आपको फिल करना है और फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक पॉपअप आएगा, यहाँ पर भी हमें ओके की टैब पे क्लिक करना है। तो जैसे ओके करोगे तो आप सभी के सामने thank you for visiting Udyam registration portal कुछ इस तरीके का मैसेज आएगा। हमारे सामने उद्यम जो आईडी है वो जनरेट होकर के आ चुकी है। तो सबसे पहले तो ये आईडी हमें नोट कर लेना है। इसी के साथ में आपका जो सर्टिफिकेट है वो भी आप देखोगे कि यहाँ पर जनरेट हो चुका है। अब यहाँ पर सर्टिफिकेट जो आपका जनरेट हुआ है उसको अगर आपको प्रिंट करना है तो प्रिंट सर्टिफिकेट की टैब पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आप सभी को जो रजिस्ट्रेशन नंबर अभी मिला था जो मैंने आपको दिखाया था वही यहाँ पर इंटर करना है और मोबाइल नंबर अपना जो है इंटर करोगे। इसके बाद में ओटीपी वाला जो ऑप्शन दिया गया है जिसमें कि मोबाइल या फिर आप अपने ईमेल आईडी पर जिस पर भी ओटीपी को रिसीव करना चाहते हो सेलेक्ट करोगे और वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी के टैब पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के मोबाइल फोन पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा जिसको आपको यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर वैलिडेट ओटीपी लॉगिन की टैब पे हमें क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हम पोर्टल के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो MSME registration हमने किया था उसकी जो इन्फॉर्मेशन हमें देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको एडिट करना है, कोई नई कमोडिटी आपको बिजनेस में ऐड करना है तो एडिट डिटेल का ऑप्शन दिया गया है। आप दोबारा से आकर के कोई भी इंफॉर्मेशन को यहाँ पर एडिट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर सर्टिफिकेट को प्रिंट करने के लिए ऊपर की तरफ आपको ऑप्शन दिया गया है प्रिंट सर्टिफिकेट का, जिसकी टैब पे हम क्लिक करेंगे तो अब आप देखोगे कि हमारे सामने जो MSME certificate है वो यहाँ पर जनरेट होकर के आ चुका है, जिसमें कि हमारा जो सर्टिफिकेट नंबर है वो भी यहाँ पर मेंशन किया गया है, जिसे आप प्रिंट करके अपने बिजनेस पे आप लगा सकते हो। जो भी आपके बिजनेस की जो एक्टिविटीज हैं वो यहाँ पर आप देखोगे कि देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आपको फ्री में ही MSME के जरिए रजिस्ट्रेशन होकर के आपके बिजनेस का जो एक आईडी प्रूफ है वो आपको मिल जाता है, जो कि काफी काम का है। और यहाँ पर कई सारी सब्सिडी आपको इसके जरिए मिल जाती है, कई सारी योजनाएं गवर्नमेंट चलाती है। लोन अगर आपको लेना है तो उसमें भी आप सभी का जो ये MSME certificate है वो मदद करता है। तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना जो MSME certificate है वो बना सकते हो। अब सर्टिफिकेट को बनाने के बाद में अगर आपको अपने बिजनेस के लिए लोन के लिए अप्लाई करना है तो कैसे MSME के लिए जो लोन गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है इसके लिए आप अप्लाई करोगे, जैसे कि मुद्रा योजना हो गया या फिर प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम जो गवर्नमेंट की तरफ से चलाया जाता है उनके अंदर आप कैसे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इन सारे टॉपिक पर अगर आप वीडियो देखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। बाकी अगर आप कुछ दिनों के बाद में वीडियो देख रहे हो तो वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है आप चेक कर लेना, वहां पर आप सभी को लिंक मिल जाएगा। और आज का जो वीडियो है आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।